Hey guys welcome to coding scenes और आज हम बात करेंगे Object Oriented programming के बारे में। बेसिकली हम एक नेक्स्ट सेक्शन में आ चुके हैं जहाँ पे हम अब बेसिकली हम बात करेंगे Object Oriented programming के बारे में। आगे हम बात करने वाले Functional Programming के बारे में जो कि हम JavaScript में यूज़ करते आ रहे हैं राइट अब Object Oriented programming या Functional Programming दोनों चीज़ क्या है? programming पैराडाइम है, यानी कि ये आपको कैसे प्रोग्राम लिखना है उसके बारे में आपको मतलब अप्रोच देता है कि आप ये फॉलो कर सकते हो, ये फॉलो कर सकते हो। अब हमारे पास अगर आप देखोगे तो दो अप्रोच है जिसमें से Object Oriented programming पॉपुलर है राइट यहाँ पे बेसिकली क्या है कि इन दोनों को फॉलो करके आप यहाँ क्या क्या पा सकते हो। अगर आप यहाँ पे स्क्रीन पे देखोगे तो मैंने यहाँ पे लिख के रखा है। बेसिकली ये क्या प्रोवाइड करता है, अगर आप इन दोनों में से कोई एक चीज़ को फॉलो करोगे तो क्लियर एंड अंडरस्टैंडेबल राइट यानी कि बेसिकली आप एक क्लियर कोड लिख सकते हो और अंडरस्टैंडेबल कोड लिख सकते हो। यानी कि लेट्स से आप ग्रुप में programming करते हो या फिर आप एक टीम में काम कर रहे हो, अब आप चाहते हो कि आपका लिखा हुआ कोड जो है दूसरे को समझ में आए और उनको कोई दिक्कत नहीं हो, जिस दिन आप नहीं काम करो उस दिन भी वो काम करे और आपके कोड को यूज़ कर पाए या फिर समझ के उसके ऊपर एक्शन ले पाए राइट दूसरा क्या है, ईजी टू एक्सटेंड। अब देखिए अगर इन दोनों अप्रोच को फॉलो करोगे तो ईजी टू एक्सटेंड मतलब क्या है कि आप एक प्रोग्राम को एक्सटेंड कर सकते हो उसके फीचर्स, राइट। यानी कि लेट्स से आपके पास एक प्रोग्राम है, उसमें कुछ कुछ फीचर्स है, आप एक और प्रोग्राम बना रहे हो और आप क्या बोल रहे हो कि आपको सेम फीचर चाहिए दूसरे प्रोग्राम में, तो आप क्या करोगे, आप वापस वो चीज़ें नहीं लिखोगे, आप उसको एक्सटेंड कर लोगे। तीसरा क्या है, ईजी टू मेंटेन। मेंटेनेंस का काम कब आता है, जब आपने एक एप्लीकेशन लिख दी, अब बाद में रिक्वेस्ट आई क्लाइंट से कि भाई इसमें ना एक फीचर ऐड कर दो। अब देखिए यहाँ पे अगर आपका मेंटेन नहीं, ईजी टू मेंटेन नहीं है अगर वो प्रोग्राम, तो आप क्या करोगे, आप बोलोगे कि मुझे फिर से एक एप्लीकेशन रीराइट करनी पड़ेगी सिर्फ और सिर्फ इस फीचर को ऐड करने के लिए। लेकिन एक ऐसा प्रोग्राम आपने लिखा है जिसको ईजी टू मेंटेन है, तो बेसिकली आप उसको एक्सटेंड कर सकते हो, आप उसको मेंटेनेबल कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। जो भी चेंजेस आए आप उसको परफॉर्म कर सकते हो और उसको डिलीवर कर सकते हो, राइट। ये कहीं पे भी एक बेस्ट प्रैक्टिस माना जाता है किसी प्रोग्राम को एक क्लियर लिखने का, जिसको बाकी समझ सके, उसको एक्सटेंड कर सको, उसको मेंटेन कर सको। और दूसरा है क्या, तीसरा चौथा पॉइंट पे क्या आ रहा है, चौथा पॉइंट पे आ रहा है memory efficient, right. Memory efficient मतलब क्या, यहाँ पर अगर आप बात कर रहे हो, और यहाँ चौथा पार्ट क्या आ रहा है, memory efficient. Basically memory efficient क्या है कि आप ये बोल रहे हो कि आपका प्रोग्राम मेमोरी लीक नहीं करता, आपका प्रोग्राम ऐसा है कि उस पर कोई भी ऐसा कोई भी कोड नहीं है जो कि मेमोरी बहुत ज़्यादा हाई यूटिलाइज कर लेगी और जिसके कारण आपका सिस्टम स्लो होगा या कोई दूसरे एप्लीकेशन को कम मेमोरी मिलेगी और टर्मिनेट हो जाएगी। तो बेसिकली ऐसा रॉन्ग प्रैक्टिस है, राइट, कि आपने एक प्रोग्राम लिखा और आपने क्या किया कि वो प्रोग्राम बहुत हाई मेमोरी ले लिया और दूसरे प्रोग्राम प्रोग्राम को मेमोरी नहीं मिली और उसने एरर दे दिया, या हो सकता है आपका प्रोग्राम भी एरर दे दे, राइट। तो बेसिकली ये लॉन्ग टर्म के लिए सही नहीं है। तो पाँचवें पे क्या आता है, keep your code dry. Basically keep your code dry मतलब do not repeat yourself. ये एक बेस्ट प्रैक्टिस माना जाता है। क्यों? क्योंकि एक ऐसा आप कोड लिख रहे हो जिसमें कि कोड रिपीट नहीं हो रही है। अब लेट्स आपको एक फंक्शन लिखना है, ठीक है, या फिर एक ऐसा फंक्शनैलिटी लिखना है जिसमें कि आप एक एक चीज़ों के लिए बार बार चीज़ें ऐड करते जा रहे हो, मतलब रिपीट कर रहे हो कोड को, राइट। अब जैसे कि आपको यहाँ पे एक एरे क्रिएट करना है, तो आप बार बार एरे क्रिएट करने के लिए फंक्शन लिख रहे हो, फंक्शन लिखते टास्क मतलब स्टेटमेंट लिख रहे हो। इससे अच्छा आप क्या करोगे, उसको एक जेनरिक फंक्शन बना लोगे और उसी को बार बार यूज़ करोगे, राइट। तो इससे क्या होगा कि आप भी यूज़ कर पाओगे, दूसरे लोग भी यूज़ कर पाएंगे, यानी कि आप रिपीट नहीं कर रहे हो कोड को। इससे क्या होगा, आपका कोड जो है स्लिम रहेगा और कोई दिक्कत नहीं आएगी उसको मेंटेनेंस करने में। सो बेसिकली ये सारे पॉइंट जो है ये सपोर्ट करता है दो पैराडाइम को, ठीक है, जो कि है फंक्शनल और दूसरा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड। आगे यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो बेसिकली प्रोवाइड क्या करता है, मैंने लिख के रखा है it allows you to make complex code more organised. यानी कि देखिए कोड जैसे जैसे आप एप्लीकेशन पे काम करते जाएंगे, एप्लीकेशन बड़ी होती जाएगी, तो क्या होगा, एप्लीकेशन का साइज़ बढ़ेगा, कोड बढ़ेंगे, उसको मेंटेन करने में ज़्यादा टाइम लगेगा। द, आप लेट्स से आप इस प्रोग्राम पे या इस एप्लीकेशन पे आपने काम किया, अब आप जा रहे हो कहीं पे और आप चाहते हो कि आपकी जगह पे आप कोई और काम करें, तो उसको समझाने में उतनी मुश्किल होगी अगर वो कॉम्प्लेक्स होगा तो। लेकिन अगर आपने दोनों दो अप्रोच को परफॉर्म किया या यूज़ किया तो आपका कोड जो है मोस्टली ऑर्गेनाइज्ड फैशन में रहेगा, राइट। अब आते हैं नेक्स्ट पे। बेसिकली अगर हम बात करेंगे कि हमारा जो पुराना एरा था, इन ओल्डन एरा जहाँ से स्टार्ट हुआ था, लेट्स से आप पहले कैसे लिखते थे, मशीन कोड आती थी, right, zero one zero one binary में बात होती थी। उसके बाद टाइम बढ़ता गया और फिर हमें प्रोसीजरल स्टाइल में प्रोग्रामिंग करनी पड़ी, जहाँ के आपको स्टेटमेंट देते थे कि read memory, write memory, add, subtract, right, मतलब क्लियर मेमोरी। बेसिकली छोटे छोटे टास्क आप स्टेटमेंट वाइज देते थे, यानी कि आप प्रोसीजर लिखते थे कि ये करो ये करो, आप खुद बताते थे। हाँ, आप ज़ीरो वन ज़ीरो वन में नहीं लिख रहे हो, लेकिन हाँ मशीन को आप खुद बताते थे। उसके बाद जैसे जैसे चीज़ रहा बढ़ता गया, अब ज़रूरत पड़ी कि भाई आपकी कोड को स्ट्रक्चर चाहिए, ऑर्गेनाइज फैशन में चाहिए, तो इससे तो होने वाला नहीं, क्योंकि अब अब मेमोरी क्लियर करना है तो दस बार तो वही लिखोगे आप, है ना। तो यहाँ पे स्ट्रक्चर की बात तो चली गई और ऑर्गेनाइज फैशन भी चला गया। अगर हम एक नज़र डालेंगे हिस्ट्री ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में, तो हमें यहाँ पे दिखता है कि शुरू में स्टार्टिंग जब हुआ था ये चीज़, तो हमें यहाँ पे दिख, दिख, दिख रही है कि अर्ली हिस्ट्री में जितने भी शुरू हुए अब जितने लोगों ने काम किया इसको बनाने में वो अलग चीज़ है, लेकिन जो फर्स्ट programming लैंग्वेजेस है, यहाँ पे हम लिस्ट दिख रही है, ठीक है, ऑटो कोड है, कोबोल है, है ना, आप, आपने कोबोल का भी नाम सुना होगा, बेसिक, राइट, आपने बेसिक के बारे में पढ़ा होगा। तो बेसिकली कुछ कुछ लैंग्वेजेस तो आपको मतलब बताई गई, बताई गई होगी, राइट। बेसिकली ये फर्स्ट programming लैंग्वेजेस है जहाँ पे आप, जैसे लिस्प, लिस्प का भी आपने नाम सुना है, तो फोर्टन का भी नाम सुना है, फर्स्ट कंपाइलर। बेसिकली ये सारी चीज़ें स्टार्टिंग में आई थी, ठीक है, इनको फर्स्ट programming लैंग्वेज बोला गया था। लेकिन धीरे धीरे जैसा बढ़ता गया तो हमारे पास पैराडाइम आता गया, जो बेसिक फंडामेंटल शुरू हुआ, जैसे कि स्मॉल टॉक है ना, फोर्थ, सी, राइट। सी तो अब डेनिस रिची जी ने इनवाइट, मतलब बेसिकली इन्वेंशन किया था बेल लैब में बिटवीन 1960 टू 1973, और मोस्ट पॉपुलर आज भी यूज़ किया जाता है एम्बेडेड सिस्टम के में, क्योंकि ये सबसे फास्ट है, मशीन के सबसे करीब है, राइट। तो जो जब सबसे ज़्यादा मशीन के करीब है वो ज़्यादा फास्ट चलेगा, जो जितना दूर उतना स्लो। यानी कि आप बात करो JavaScript, जावा, ये हाई लेवल लैंग्वेजेस है, मतलब इनको कन्वर्ट करना पड़ता है दूसरे लैंग्वेज में। तो बेसिकली जैसे जैसे आगे बढ़ता गया वैसे वैसे ये चीज़ें ग्रोथ करती गई, इनकी ग्रो होती ग्रो होता हो गया। अब आप देख सकते हो कि 1960 में, 1968 में लोगो आया, पास्कल आया 1970 में, 1972 में सी आया, राइट। अब ये सब तो नॉर्मल था, राइट, जहाँ पे आप स्ट्रक्चर programming कर सकते थे। अब जैसे जैसे आगे बढ़ा तो बात हुई कि नाइनटीन एटीज़ में जब हम आगे, नाइनटीन सेवेंटीज़ में तो आपको पता चल गया कि सी ये सब पॉपुलर थे। अब नाइनटीन एटीज़ में भाई परफॉर्मेंस की बात होने लगी, मॉड्यूल्स की बात होने लगी, जो हम आगे देखेंगे, राइट। क्योंकि आप चाहते हो कि आप चीज़ों को सेपरेट करो ताकि आप उसको रीयूज़ कर सको, है ना। अब एक ही चीज़ को बार बार लिख के, राइट। तो बेसिकली अब बात होने लगी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड की, यानी कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड जो कि बेसिकली आपको वो सारी चीज़ें प्रोवाइड करे जो कि एक क्लीन कोड लिखने के लिए एक मतलब क्राइटेरिया माना जाए। तो यहाँ पे आता है C plus plus. Nineteen eighty में क्या है, सी प्लस प्लस आया, है ना, पर्ल आया। ये बेसिकली आपको Object Oriented programming लिखने के लिए एक मौका दिया, राइट, यानी कि इसको यूज़ करके आप Object Oriented programming लिख सकते थे। बेसिकली सी प्लस प्लस की आपको पता है C with classes, right, C में क्लासेस नहीं थी, चीज़ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड नहीं कर पाते थे। यहाँ पे सी प्लस प्लस में आप ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड टाइप में आप programming कर पाते हो, राइट। अब इंटरनेट एज जो कि जो कि नाइनटीन नाइन्टीज़ में आया, अब जैसे जैसे ही आगे बढ़ता गया इंटरनेट एज तो वैसे वैसे लैंग्वेजेस भी ग्रोथ करते गए। तो हम देखेंगे यहाँ पे जावा आया, मोस्ट पॉपुलर, जो कि 1995 में आया, आज भी मतलब कितने बिलियंस ऑफ एप्लीकेशन को पावर करता है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है कंप्लीट, राइट। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे पी एच पी का, राइट, 1995 में पर्सनल होम पेज, बेसिकली कितने सारे सर्वर्स को पावर करता है। JavaScript भी 1995 में आया, क्योंकि आपको वेब के लिए भी एक लैंग्वेज चाहिए थी, राइट, कि आपके ब्राउज़र पे कोई अगर डॉक्यूमेंट आए तो उसको पार्स किया जाए, उसको पढ़ा जाए, यूज़र के लिए रीडेबल बनाया जाए, यूज़र उसके साथ इंटरेक्ट किया जाए, तो बेसिकली JavaScript की ज़रूरत पड़ी।
उसी तरह हम देखेंगे पाइथन भी नाइनटीन नाइन्टीज़ में आया। उसके बाद करंट ट्रेंड क्या है, बेसिकली करंट ट्रेंड बताता है दो चीज़, increasing support for functional programming is in a mainstream languages. अब यहाँ पे ना प्योर functional programming की बात चल रही है। सो बेसिकली करंट ट्रेंड किसको फॉलो कर रहा है, functional programming को, इसीलिए इसके बारे में हमें जानना जरूरी है, राइट। अब यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो डील करने वाली, जो हम एक एक करके देखेंगे। हम यहाँ पे देख रहे हैं functional programming, यहाँ पे आप देख सकते हो पावर्शेल जो 2006 में आया, बेसिकली विंडोज़ के लिए आप यूज़ करते हो, राइट, टाइपस्क्रिप्ट, राइट। ये जितनी भी चीज़ें हैं इसकी भी ग्रोथ आप देख रहे हो रिसेंटली हुई है इनकी। अब इसी के बारे में हम देखने वाले हैं आगे, ठीक है। सो आगे का सेक्शन हम कंप्लीट इसके बारे में पढ़ने वाले हैं। सो आई होप आप पसंद करोगे। Thank you so much.